हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका host Yusuf Jacks. Approximately 99% Xiaomi के डिवाइसेस में MIUI 10 का स्टेबल अपडेट आ चुका है और यहां पर कई सारे लोगों का सिर्फ एक ही सवाल है मेरे साथ, और मतलब डेली मेरे पास 20-25 कमेंट डेली इसी चीज़ से आते हैं रिगार्डिंग 20-25 नहीं बट व्हाट्सएप पर मैसेज मिला दो तो 20-25 हो जाएंगे कि भैया हमें 10 में प्रॉब्लम है, 9 में कैसे जाएं। तो इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में जानेंगे। और मैंने एक पोल डाला था कम्युनिटी में अपने कि भाई 10 में रहना है कि 9 में रहना है, या मतलब 10 से आप 9 में जाना चाहते हो क्या। तो 56% लोगों ने वोट किया था कि 10 से 9 में जाना चाहते हैं और 44% लोगों ने वोट किया था कि नहीं हम भाई, अ, 10 में ही खुश हैं। ठीक है, अब यहाँ पर ये सवाल पैदा होता है कि मतलब हर लोग तो नहीं करते हैं पोल में मैसेज, बट 348 लोगों ने किया था तो कुछ तो मायने रखते हैं इस बात के लोगों को कहीं ना कहीं सच में प्रॉब्लम है। और आपको नहीं पता होगा बट व्हाट्सएप पर मेरे साथ लगभग 1200 लोग जुड़े हुए हैं अप्रॉक्स। तो उन लोगों को कल रात में मैंने मैसेज किया था और उनसे मैंने सवाल पूछा था कि आपको क्या 10 से 9 में जाना है। तो यहाँ पे सबका रिप्लाई आया था, जैसे कि आप देख सकते हो, देखो MIUI 10 से MIUI 9 स्टेबल में जाना है Redmi Note 4, ठीक है। उसके बाद Redmi 6A, इसमें कौन सा वर्जन है, मुझे MIUI 9 से MIUI 9 में जाना है Redmi 6A, इन्होंने प्रॉब्लम नहीं बताया था। MIUI 10 से MIUI 9 में जाना है, क्या करूं, MIUI 9 में जाना है, MIUI 9 में जाना है। देखो और देखो ब्रो भाई डाउनग्रेड करना है 10 टू 9 Redmi Note 5 Pro। उसके बाद यहाँ पर है Y2 में इनको डाउनग्रेड करना है 10 टू 9। यहाँ पर Redmi 3S Prime में डाउनग्रेड करना है, इनको भी Note 5 Pro में डाउनग्रेड करना है 10 टू नहीं, इनको ये पूछ रहे हैं P कब आएगा, तो P मैं बता देता हूँ कि Redmi Note 5 Pro में तो नहीं, बट Redmi Note 6 Pro में आपको 3 महीने के अंदर स्टेबल वर्जन में P देखने को मिल जाएगा इंशाअल्लाह, ठीक है। Redmi Note 5 Pro का अभी कोई कंफर्म मैसेज नहीं आया है। उसके बाद है Redmi 6 में इनको जाना है 10 टू 9। उसके बाद यहाँ पे MIUI 10, अ, से 9 में जाना है इनको, और इनके पास है Redmi Note 5 Pro। उसके बाद यहाँ पर एक और फ़ोन है, अ, 10 से 9 में जाना है, इन्होंने फ़ोन का मॉडल नहीं बताया। उसके बाद यहाँ पर इनको भी 10 से 9 में जाना है बिना रूट किए। उसके बाद इनको तो 8 में जाना है, भाई ये तो कुछ अलग ही हो गए, कोई बात नहीं। यहाँ पे Y2 है इनके पास और इनको पाई चाहिए, तो Y2 में पाई का भी कोई अपडेट नहीं है, मान के आप चलो मई जून तक। उसके बाद यहाँ पर जो है इनको भी 10 से 9 में जाना है Redmi Note 4। यहाँ पर Redmi 6A 10 से 9 में जाना है। उसके बाद यहाँ पर इनको भी 10 से 9 में जाना है, फ़ोन का मॉडल नंबर नहीं लिखा है। उसके बाद यहाँ पर इनकी बैटरी बहुत ज़्यादा ड्रेन होती है, इनको भी 10 से 9 में जाना है, Redmi Note 5 इनका डिवाइस है। उसके बाद यहाँ पे एक और भाई हैं, इनको भी 6A के अंदर 10 से 9 में जाना है, इनको Redmi 5 के अंदर ओरियो चाहिए। तो यार देखो ओरियो अपडेट मिलने से कुछ नहीं फ़र्क पड़ने वाला है, ठीक है, आपको पी भी मिल जाएगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, इसलिए उतना ज़्यादा इंतज़ार मत करो। कंपनी गारंटी नहीं है कि दे ही देगी, बट चांसेस हैं।
उसके बाद फाइव ए के अंदर भी नाइन में जाना है इनको, और ये एक और हैं रेडमी सिक्स प्रो के अंदर इनको टेन से नाइन में जाना है। उसके बाद यहाँ पर और भी हैं रेडमी नोट फाइव प्रो, इनको भी नौ दो सात पे जाना है या किसी और पे, मतलब इनको वो पसंद था। उसके बाद रेडमी नोट फाइव प्रो के अंदर ए आई कैमरा मोड, हाँ ये भी पूछ रहे हैं टेन से नाइन में जाना है, लास्ट मैसेज इनका था। उसके बाद इनका भी था कि टेन से नाइन में जाना है, टेन से नाइन में जाना है, टेन से नाइन में जाना है, इस तरह का हाल था। और ये आज मैंने Asus Zenfone Max Pro M two Pro book किया था तो सब पैसा ख़त्म हो गया, छोड़ो। तो ये सवाल है, अब इसके जवाब कहाँ हैं? तो भाई देखो, ऐसा है कि Xiaomi के जितने भी फ़ोन्स हैं उन सभी पर Xiaomi ने एंटी रोल बैक लगा दिया है। अब मैं समझाता हूँ मैसेज में तो लोग बोलते हैं क्यों हम डाउनग्रेड नहीं कर सकते हैं। आप डाउनग्रेड इसलिए नहीं कर सकते हैं कि सारे फ़ोन्स पे एंटी रोल बैक तो है ही, साथ ही साथ रोम पे लॉक है। वो क्या है मैं समझाता हूँ। देखो, हर फ़ोन का बूट लोडर लॉक्ड होता है, ठीक है। बूट लोडर जैसे वो वो हिस्सा होता है फ़ोन का जहां से रोम वगैरह इंस्टॉल होता है, ठीक है। तो एक मतलब उसका आपके काम का पार्ट नहीं होता है, सिस्टम का पार्ट होता है, और Xiaomi उसको लॉक करके देती है। अनलॉक करने के लिए अप्लाई करना पड़ता है, उसकी वीडियो मैंने बना रखी है, ऊपर कार्ड में आपको मिल जाएगी लिंक, तो आप देख सकते हो। तो उसको अनलॉक करना होता है। अब अगर आप अनलॉक कर लेते हैं तो उसके बाद आप कोई भी इसके अंदर बीटा रोम इंस्टॉल कर सकते हो, क्लोज बीटा इंस्टॉल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अदर रोम वगैरह इंस्टॉल करना रहता है या कुछ और करना रहता है, आपको रूट करना होता है। वैसे में अगर आप डाउनग्रेड करना चाहते हो खुद को ज़बरदस्ती, तो फिर आपको फ़ोन को रूट करना होगा और कस्टम रिकवरी, सॉरी रिकवरी से install T W R P recovery से उसको डाउनग्रेड करना होगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा लंबा प्रोसेस है, ठीक है, बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस है। अब एक सवाल है कि बिना बूट लोडर अनलॉक किए, तो बिना बूट लोडर अनलॉक किए आप टेन से नाइन, नाइन पर नहीं जा सकते हो। जितने भी फ़ोन हैं, एक वेबसाइट है Xiaomi की जिसका नाम है E N dot M I U I dot com slash downloads, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूं अभी। इस वेबसाइट पर जिस भी रोम का फाइल जो भी अवेलेबल है, मतलब देखो हम लोग तो रोम पहले ही लीक कर देते हैं, मतलब ये Xiaomi की वेबसाइट है जहां रोम आता है और यहां आने के बाद अपडेटर ऐप में आता है, मतलब Xiaomi धीरे धीरे देती है, क्योंकि अगर कोई भी प्रॉब्लम होगा रोम में तो Xiaomi तुरंत उसको रिमूव कर देगी। लेकिन हम लोग जो है रोम फाइल लीक कर देते हैं पहले ही कि भैया ये लो रोम फाइल आ गया, तो वैसे में लोग जो है ईजिली इंस्टॉल कर लेते हैं। तो जैसे अब यहाँ पर Redmi 5A है, ठीक है, इसके अंदर यहाँ पे स्टेबल और डेवलपर दो रोम है। डेवलपर में आपको नहीं जाना है, आपको स्टेबल पे जाना है। स्टेबल के अंदर आपको 10.1.1 देखने को मिल रहा है। इसका मतलब अब आप Redmi 5A के अंदर 10 से 9 में नहीं जा सकते हैं। जैसे ही रोम रिलीज होता है उसके बाद कुछ दिनों तक यहाँ पर ना नाइन वाला रोम अवेलेबल रहता है। जब तक यहाँ अवेलेबल है तब तक वो इंस्टॉल हो जाता है। बहुत सारे केसेस में मैंने, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैंने देखा है, वो इंस्टॉल हो जाता है। बट अगर यहाँ चेंज हो गया यहाँ, तो फिर वो इंस्टॉल नहीं हो सकता है। यहाँ से आप अपने सारे फ़ोन्स के, मतलब सारे मॉडल्स के रोम फाइल जो है देख सकते हो। वेबसाइट का नाम है E N dot M I U I dot com slash get ROM dot P H P question mark, या आप सिर्फ E N dot M I U I dot com slash downloads भी लिखोगे तो ये पोर्टल जो है खुल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं लिंक दे दूंगा इसकी, ठीक है। अब यहाँ से तो एक तरीका है। दूसरा सवाल लोगों का ये होता है कि हम अब अपनी बीमारी ठीक कैसे करें। जैसे बहुत सारे लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम है। जैसे अगर मैं सच बोलूं तो नोट 5 प्रो के अंदर जितना भी अपडेट आया है उसने फ़ोन को सिर्फ ख़राब किया है। सिर्फ एक फीचर मिला नोट 5 प्रो को, वो था आपको दो सिम जियो के एक साथ लगने वाला डुअल वोल्टी। इसके अलावा और कोई फ्यूचर फीचर नहीं मिला है। पूरा का पूरा फ़ोन जो है उन्होंने खाली बकवास किया है अपडेट दे दे के। आप अभी भी कोई भी नाइन उठा लो आउट ऑफ द बॉक्स वाला और अभी वाले टेन से कंपेयर करो, वो नाइन ज़्यादा अच्छा होगा। ये सारे कवर्स Redmi Note 6 Pro के हैं, वीडियो धीरे धीरे आएगी, सारे नहीं। ये Redmi Note 5 Pro का है मैग्नेटिक केस। एक्चुअली ये वाला मैग्नेटिक केस का मैंने वीडियो बनाया था, सॉरी ये वाला मैग्नेटिक केस का मैंने वीडियो बनाया था, तो लोगों ने कहा था कि इसको गिव अवे में देना चाहिए, तो मैंने ब्लैक कलर का मंगा लिया, गिव अवे के लिए आ गया है, तो फिर से वीडियो आएगी। वो Redmi 6 Pro का है और ये दोनों Note 5 Pro, Note 6 Pro का है, वीडियो आएगी। उसके बाद हम कहाँ थे, हाँ, तो अब जो है आपको अगर डाउनग्रेड करना है, ठीक है, तो पहला रीज़न था, पहला तरीका था यहाँ आकर के, यहाँ आके हो नहीं सकता है। आपकी प्रॉब्लम है कि आपको रोम में दिक्कत है, तो आप खुद को बीटा में लेके चले जाओ। बीटा में लेके जाने का भी तरीका सिंपल है, इसी वेबसाइट पे आना है, ठीक है, और यहाँ से डेवलपर रोम वाला जो ऑप्शन है वो आपको डाउनलोड कर लेना है। डेवलपर रोम जब आप डाउनलोड कर लोगे, इसको आपको इंस्टॉल करना है, डेटा आपका सारा फ्लैश हो जाएगा। फ़ोन अगर लॉक्ड था पहले तो वही आईडी से दोबारा से खुलेगा। इससे क्या होगा, आप चले जाओगे वीकली अपडेट वाले सेक्शन में। वहाँ क्या होता है कि कोई भी बग वगैरह आती है तो अगले वीक तक वो बग फिक्स हो जाती है। बट अगर स्टेबल में आपको कोई बग मिल गया तो वो फिर 15-20 दिन के बाद ही ठीक होता है, क्योंकि स्टेबल महीने में दो बार आता है, और जो वीकली होता है, वीकली वाला डेवलपर रोम, वो हर हफ्ते आता है। तो ये एक अल्टरनेटिव है, आपके उपाय है कि आपका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हो, ठीक है। लेकिन 10 से 9 में जाने वाला सीधा तरीका नहीं है। Xiaomi ने लॉक करके रखा है। आप Xiaomi का रोम यूज़ करते हो, Xiaomi के सारे रोम सर्वर से वेरीफाई होके चलते हैं। जब आप 9 के रोम को इंस्टॉल करने लगोगे 10 के बाद, तो वो आपको लिखेगा you are trying to install an older version of ROM file. यही एरर आ जाएगा, आपका इंस्टॉल नहीं होगा। अब अगर आप बूट लोडर अनलॉक कर लेते हो, फिर कस्टम रिकवरी डालने की कोशिश करते हो, तो नौ पाँच सत्रह से पीछे का वर्जन इंस्टॉल करना होगा, क्योंकि नौ पाँच सत्रह से लेके उसके आगे का जितना भी वर्जन है सब पर एंटी रोल बैक लगा हुआ है ऑल Xiaomi devices, वो इंस्टॉल नहीं होंगे। बट नौ पाँच सत्रह से पहले वाला जो रोम फाइल है वो इंस्टॉल हो सकता है, लेकिन उसमें रिस्क है कि एक सेकंड मतलब एक परसेंट भी अगर आपने मिस्टेक कर दिया तो आपका फ़ोन डेड हो जाएगा। और अगर वो वारंटी में है तो शायद Xiaomi वाले आपको दे दें फ़ोन, लेकिन वो भी वेरीफाई कर लेंगे कि आप क्या कर रहे थे, और उन्होंने अगर डिटेक्ट कर लिया कि आपने जो है रूट किया हुआ था, हालांकि रूट करने से वारंटी अवॉइड नहीं होती है Xiaomi के, बट बहुत सारे सर्विस सेंटर वाले वारंटी नहीं देना चाहते हैं, ठीक है। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप वारंटी उनसे ले पाओगे कि नहीं ले पाओगे। ऐसे में वो आपका मदरबोर्ड ही सीधा चेंज करेंगे, और वो भी तब जब आपका फ़ोन वारंटी में है। और अगर वारंटी में नहीं है, मदरबोर्ड का पैसा आपको देना होगा तो छः दस हज़ार का फ़ोन है तो उसमें चार हज़ार का मदरबोर्ड होता है, सीधा बात। पंद्रह हज़ार का फ़ोन है तो सात हज़ार का मदरबोर्ड होता है। तो अब आप समझ लो। अब इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि जब भी अपडेट आता है तुरंत इंस्टॉल मत किया करो, रिव्यू देखो, और दो घंटे में और आधे घंटे में जो लोग रिव्यू डालते हैं ना उनकी रिव्यू मत देखो। मैं एटलीस्ट मुझे एक दिन लगता है रिव्यू करने में, अगले दिन रिव्यू डालता हूँ, लोगों से पूछता हूँ सबसे कमेंट सेक्शन में या फिर अपने WhatsApp ग्रुप्स में जो कि छः ग्रुप हैं और बारह सौ लोग हैं, उनसे पूछता हूँ कि भाई आपका कैसा चल रहा है, उसके बाद मैं वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। या कोई भी जो मुझसे अच्छा बनाता हो या मेरे जैसा बनाता हो आप उसको पकड़ लो, ठीक है। जब वो बंदा रिव्यू करके बता दे आपको कि हाँ ये सही है, और फोटो देख के रिव्यू करने वाले लोगों पे तो बिल्कुल मत जाओ। आप लोग देख, मैंने देखा है लोगों को, मैं अक्सर हर वीडियो में बोलता हूँ कि भाई मत इंस्टॉल करना, पहले मुझे रिव्यू करने दो फिर इंस्टॉल करना। मेरे पास पर्सनली थ्री एस प्राइम है, Redmi सिक्स ए है, सिक्स है, Redmi Y to है, Note फाइव Pro है, Note सिक्स Pro है, इतने डिवाइस हैं। इसके अलावा Note फोर मेरे दोस्त के पास है, Redmi फाइव ए मेरे दोस्त के पास है, फोर ए मेरे दोस्त के पास है, उसके बाद Redmi फोर मेरे दोस्त के पास है। इतने सारे डिवाइस मेरे सर्कल में अवेलेबल हैं, तो इनके बारे में मैं जो भी बता सकता हूँ आपको सही बता सकता हूँ। इसके अलावा वाई वन के बारे में मेरे पास नॉलेज नहीं है, यही वजह है कि वाई वन की वीडियो अभी तक आई नहीं है। हालांकि ये भी मेरे दोस्त के पास है, लेकिन अभी वीडियो नहीं आई है। तो मैं आपको यही आगे से रिगार्ड करूंगा कि अपडेट आता है तो अपडेट में फीचर के साथ साथ बग भी आते हैं। स्टेबल अपडेट होता है कहने के लिए, बट बग्स तो आ जाते हैं। अब एक मेरा मेरे सब्सक्राइबर है, उनके वाई टू में उनको क्या प्रॉब्लम है कि उनका डुअल उनका जो है क्या सिम नहीं काम कर रहा है, सॉरी फेस अनलॉक काम नहीं कर रहा है। रीजन इंडिया में करने के बाद भी उनका फेस अनलॉक नहीं काम कर रहा है, जबकि ये प्रॉब्लम और किसी को है ही नहीं, वो भी परेशान है। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं। तो अगर आप अपडेट करते हो, अब इस पर मैं दोबारा वीडियो नहीं बनाऊंगा, जब तक टेन जिंदा है, मतलब टेन के बाद इलेवन आ गया तब बात अलग हो जाएगी। जब तक टेन है, क्योंकि अब सभी को स्टेबल मिल चुका है, Xiaomi खुद नहीं चाहता है कि आप नाइन में चले जाओ। Xiaomi का कहना है कि जब उसने टेन बनाया तो आप नाइन में क्यों जाओगे, अगर आप टेन में आ गए तो टेन में रहो, सीधा बात। और उस चीज़ को वो फिक्स करता है पंद्रह बीस दिन के बाद। तो आप अपडेट करते हो तो सोच समझ के अपडेट करो, तुरंत अपडेट मत करो। इस वीडियो में मेरा इतना ही कहना है, और कोई तरीका नहीं है मेरे हिसाब से। आप अगर नूब हैं, मतलब आपको कम नॉलेज है रूट वगैरह की, मुझे तो बिल्कुल पाँच परसेंट नॉलेज है रूट वगैरह की, अभी मैंने रूट किया ही नहीं है, करने वाला हूँ, टाइम नहीं मिल रहा है, बट फिर भी जब अगर आपको नॉलेज है, क्योंकि रूट करने में समटाइम्स फ़ोन डेड भी होते हैं, अच्छे अच्छे एक्सपर्ट के फ़ोन भी डेड हो जाते हैं, ठीक है। तो आपका एक, एक लौता फ़ोन होगा वो चला जाएगा, घर में डांट सुनोगे यार हम लोग सब अभी गार्जियन के ऊपर डिपेंडेंट आदमी हैं, तो ऐसे में बेटर है कि आप रूट करने वाला ख्याल छोड़ दो, बीटा अपडेट में चले जाओ, एटलीस्ट कुछ हद तक आपके प्रॉब्लम्स जो हैं फिक्स हो जाएंगे। इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कुछ पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उस घंटी को दबाइए ताकि आप देख सकें हमारी वीडियोज़ इसी तरह इन्फॉर्मेटिव तो होती ही है। डिस्क्रिप्शन में हमारा WhatsApp group लिंक है, उस पर क्लिक करके हमें व्हाट्सएप पर ज्वाइन करें और कुछ अगर पूछना हो तो उधर भी आप पूछ सकते हैं। हालांकि मैं अब उतना ज़्यादा रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ क्योंकि 1200 लोग हैं और डेली 100 से ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं।